नमस्ते दोस्तो आप से भी का स्वागत है DTH टी में दोस्तो DTH में यूज के जाने वाले दो सबसे important tools की हम बात करने वाले है दोस्तो ये दो tools है ये पहला tool है preparation tool और दूसरा है compression tool दोस्तो preparation tool एक्सर cable cut करके उसको prepare करने के काम में आता है दोस्तो ये tool है ये फूरी तरह से plastic से बना है और ये बहुती मजबूत होता है इसके लाइफ बहुती अच्छा होता है चार पास सालों तक ये खराब नहीं होता दोस्तो इसमें से जो blade से वही थोड़े से खराब हो जाते है अगर से इनको proper use नहीं किया जाए तो देखिए दोस्तों इसको इसे केबल को अंदर डालकर हम इसको क्रिपेर कर सकते हैं इसको ठीक से यूज करेंगे तो यह काफी दिनों तक यूज होता है दोस्तों इसके दूसरे मूँव पर एक spanner बना होता है यह connector को fit करने के काम में आता है कि दोस्तों बहुत ही important टूल है और यह दूसरा टूल है compression दोस्तों compression टूल का यूज काफी लोग नहीं करते हैं जो लोग original company के connectors यूज कर रहे हैं उनके लिए compression टूल बहुत ही ज़रूरी है और इसका इस्तमाल करना ही चाहिए दोस्तों यह टूल जो है बहुत ही heavy duty होता है और इसका life बहुत अच्छा रहता है दोस्तों एक बार टूल लेंगे तो इसकी कीमत करीब 900 से 1000 रुपे के आसपास सते है एमेसोन के उपर थोड़ा सा महेंगा है लेकिन original quality का tool हमें मिलेगा जो बाजार में actually available नहीं होता है Amazon से हमें तुरंद मिल जाएगा दोस्तों यह tool बह बार बार निकल जाता है और नो सिगनल की प्रड़म आती है दोस्तों अगर से आपको मेरे वडियों पसंद आता है तो प्लीज लाइक कीचे अपनी दोस्तों का शेर कीचे और मेरे चानल सब्सक्राब करना ना भूलिए नहीं दोस्तों